बगवान के जितने गुणगान करें बहुत थोड़े हैं किसी शिष्ष ने गोतम बुद्ध बगवान से पूछा था कि आपने तो भूत कुछ प्राप्त किया है सब कुछ जाना है थोड़ा हमें भी बतलाईए तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है उसरुप ऐसे ही है जैसे प्रथ्वी मैंसे कोई एक कण को मैंने जान लिया हो यह अनन्त को यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है यह अनन्त है अखंड है, अचेध है, अबेद है अद्वैतं अच्चुतं अनाधिं अनंति रूपं आध्यं पुरान पुरुसं नवयोवनंच वेदेशु दुरलभं एदुरलभं आत्मभाग्तो गुविंदमादि पुरुसं तमा वद्वेदैशु दुरलभं उन्हाँ जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे जुदुरलभं एदुरलभं एदुरलभं आत्मभाग्तो लिएन आत्मभाग्तो यानि यो बगवान के परम प्रेमी भक्त हैं अर्जुन जैसे, उदव जैसे, प्रलाद महराज जैसे, धुरू महराज जैसे, अधुरलव उनके लिए अधुरलव है, उनको भगवान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों? प्रेम आत्म भगत हो, क्योंकि उन प्रेम ही भगते हैं प्रेम बड़ी चीज है प्रेम से ही परमीशर को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्यान से जानने की कौशिश करी तो व्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ति कहा है, भक्ति विलोच नेना, प्रेमान्यन चुरिता, भक्ति विलोच नेना, भक्ति बरे नेत्र होने चाहिए, भक्ति के चक्षु होने चाहिए, प्रेम के चक्षु, तब उनकी पहचान होती है, जल्दी से पहचान होती है, फिर उजर्रे जर्रे में इसकी पहचान की वो छोटी-छोटी चिडियों में भी वो ही बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सूरिये में उनीका प्रकाश है जल स्रोतों में जल में स्वाद वो ही है अगनी के रूप वो ही है वायू के इसपर्ष वो ही है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है यह भगवान के कलाएं हैं विभूतिया है भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लिन कभी हम यह उठा के नहीं देखते जल सरोतों में गंगा मैं हूँ आज वेग्यानी की इस नतीजे पर पहुँचेगी संसार के जितनी भी नदिया है उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यानी साइन्टिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा बगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागीरत के प्रार्थना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइन्टिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी नदिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ती गंगा की जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टपका डाल दो तो तुरंति विश्व बगवान की याद करता है कि विश्व के चरणों से आई गोई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता बगवान की याद करती होए शरीर छोड़िया है तो धन्न हो जाता है उप्राणी अग्यास करेंगे जीवन भर तब ही भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की तो निष्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हो केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वर्गवास हो गया या वैकुंट सिदार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलानी दिन बारुआ है जरूर पधार न हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी ये परमरह्ष्मई महामंत्र भगवान को रिजाने का इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वेम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जो कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र, परम, शक्तिवान नाम चाहिए जा भवना को उज्वल करे हमारे और हमारी भवना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भवना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटीज, काम, क्रोध, मद, मोह, मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहां इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत बिशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सरदा के भी सेम बतलाया, कि सरदा जो इर्दे में होती है, सरदा का उदे होता है नाभी से, नाभी के इंदर से, इर्दे में आकर कि इसका फूल खिलता है, सरदा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्य नहीं होता पहले सरदा उद्य होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उद्य होगा पिर सरदा कैसे उद्य हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बेटे को पुत्र को चोटे बच्चों को बार बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके पृủ बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लेज़े बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डका डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों? क्योंकि वो बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सो बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृषनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उधे होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो होता है प्रेम जागरी तो होता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं जिनों प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों मेरे बैठते हैं जिनको अनवव हो गया है «Relization हो गया है iestण का आत्मा का साक्षातकार हो गया है जिनों वन्भावस महान आत्मा ने किया, जिन्होंने तत्यों से उस इश्वर को पैचाना, जाना, वो ग्यान उपदेश करता है। उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है, गुरु के वाक्यों में, फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है, परमेश्वर में सर्द्धा पैदा होती है। जो मुझे तत्व से जानता हो, वो तुझे ज्ञान उप्देश करेगा, जिस ज्ञान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा, तो ग्यान से वगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है, सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंदफल होई, मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई, अभी तो गुरु को भी गिर्धर गोपाल के भीतर ही देख रही ही मीरा, क्योंकि गोपाल के भीतर ही सब हैं, सारे गुरु समाईते हैं, ब्रह्मा बिश्नु समाईते हैं, सारा बिश्व ब्रह्मान समाईते हैं, इसलिए तो अद्वत कहके बोला भगवान को, कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है, हम भी, आप भी, सारे पसूप, पंची, जल, तालाब, समुद्र, सब भगवान के अंदर है, तो गुरुजी भी भगवान के अंदर ही है, बारनी, मीरा कहती है कि, मेरो तो गिर्दर गोपाल, दूसरों न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पती सोही, संतन धिंग, बैठ, बैठ, लोकलाज खोई, संतन के बीच में जाकर मेरा नाच ने लगी, भगवान के गुणगान करने लगी, तात मात भाई बंधू, आपनों ना कोई, मेरे तो गिर्दर गोपाल, दूसरों ना कोई, अस्वन जल सीच सीच, अब तो छट पटाती है प्रभू से मिलने, बहुत बियोगी नहीं बन गई, भगवान के विरह में, भगवान से मिलने के लिए, मीरा का हिर्दे चट पटाने लगा, तो चट पटाता है भगवत मिलने को, तो प्रेम के आशू मरते हैं, मिलने के लिए कभी रुदन करता है, कभी हसता है, कभी कि, महा भाव में चला जाता है, मीरा भाई कहती है, अस्वन जल सीच सीच, प्रेम बेल बोई, अब तो बेल फैल गई, आनन्द फल होई, मेरो तो गिरदर गोपाल, अरी मा, मेरा तो गिरदर गोपाल है, और दूसरा कोई नहीं है, भगवान की शरण में आए, भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए, इस शरण में आने का एक सीधा मार्ग है, उन्हें कभी नहीं बिसा रहे, बिसा रहे, उठते बैठते, सोते जागते, नाते दोते, खाते पीते, चलते फिरते, बच्चों को खिलाते, कमाई करते, कभी भी भगवान को नहीं बुलाईए, भगवान आपके इर्दे में, आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम है उनको, क्या आप क्या विचार कर रहे हैं, आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है, पूरे विश्व के साक्षी भगव आत्मा के अंदर वो विशिश्टा है जो परमात्मा के अंदर है परमीश्वर के अंदर है अंसरुप से जैसे ही सागर की बुन्द में वो इं गुन तत्व है जो सागर के अंदर है यह सागर सौल्टी है ऐसे वो बूंध भी सौल्टी है तरल है सेम क्या ले ऐसे हम भगवान के यह अंशहे आत्मा है इसलिए गुण धर्म हमारा और हमारी पेवर कॉंशियस्नेस का भगवान से मिलता है एक दम लेद हम उसे इस्तित्य पर नहीं है हम पेवरिटी को को चुक भूखुकूर नाएक को यह पैचानते को और जीवन जीते हैं यह इतमोहुण में या राजोहुण में तो कौय कोई संता होन गुण में जीता है अपनी जीवन को पुर्णा आत्मा सतो हुं गुति है अपनी अपनी जीवन को निस सत्व गुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर इस लोकों में यह तीनों गुणों का वर्णन किया है आहर का चैप्टर रखा भगवान ने सत्रु अध्या के प्रारव में आहर भगवान ने क्यों रखा क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े सभी आहर के ही रूप है यह साड़ा हमारा शरीर यह आहर का ही स्वरूप है जो जो आहर हमने किया खाया पिया वो यह तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहर मिला हो या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई उसे से ये शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है वो पहला गुरू है समाज का, ये शरीर का बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे मा उसको खिलाती पिलाती है बच्चा खाता है, पीता है और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है वैसा जड़ पकड़ लेता है कि ये भोजन अच्चा है मेरी मा खिलाती है इसमें दोश क्या है शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुन्दर गेहों की रोटिया है, बास्मति चावल है, खाखा के में शरीर खुश है परसन्नूँ, तो जो शुद्ध मा होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी कर घर्वाती है, तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर, सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन-मस्तिस्क में, बुद्धी में, सतोगुन प्रबल वस्थाम होता है, सतोगुन की परसंटेज हाई होती है, बगी रजोगुण नीचे दबा रहता है तमोगुण और भी बिल्कुल दब जाता है सतोगुण दबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं बच्वन से ही कैकडे का सूप पिलाओ गव के बच्चडे कटते हैं संसार में उचलते हुए खिलाओ कंचडे बिच्चु खिलाओ मक्की मच्चर खिलाओ टूना मच्चली खिलाओ सूर तीतर कबूतर खिलाओ जैसे जैसे खिलाओ खिलाएंगे बच्चे को और खुद भी खाएंगे ऐसे उस परिवार में शरीर पैदा होती है, वो दुख दाई है, वो रजोगुन और तमोगुन के अंदर वो परिवार बढ़ा होगा, वो अंदकार में बठकेगा, दुख पाएगा, बीमारियों में छट पठाएगा, अपनी इस जनम को भी खराब करेगा, और अगले जनम को भी खराब करेगा, बच्चे दारू पियेंगे बड़े हो के, क्यों उनके पिता जी ने उनको सिखा दिया सारा, यह सीख गए, पिता जी बड़े ड्रंकार थे, तो बड़े हो के बच्चे क्या करें, वो भी होई कर रहे हैं, और और ओरत क्या करें बेचारी, वो भी पीती ह लेकिन साइन्टिस्ट भी बहुत क्लोज में गए हैं कि शराब ज्यादा शराब पीने से ये हमारे ब्रेन के सेल्स नस्ट हो जाते हैं पूरी तरह आदमी बिक्षिप्त पागल की तरह हो जाता है जीते जी ड्रंक हार्ट फिर भी वो कहते हैं कि थोड़ी मात्रा में एक पैक जैसे लगा लिया खीक है उच्छीत है लेए शास्त्र तो थोड़ी मात्रा में भी अलाव नहीं करता आयरवेद तो बिल्कुल अलाव नहीं करता ना कोई जानवर खाना और ना शराब पीना ये दुखदाई है दुख शोकाम है प्रदा ये बीमारी को देने वाले चिंताओं को देने वाले और दुखों को देने वाले है रजोगुण है ये तमुगुण है तमुगुण तो पूर्णतया विनष्ट कर देता है नहीं मनुष्य का ही नहीं सभी प्राणियों का भोजन प्रकर्ति ने नियुक्त किया है मनुष्यों के उपर दो विशेश क्रपा भगवान की स्वयम की है ओपदेश करते हैं शास्त्रों में भगवान ने गीता में काया कि पत्रम पुस्पम फलम तोयम यो में भक्तिया प्रैश्चति तद हम भक्ति उपरतम अशनामी प्रियतात मना जो मेरा भक्त प्रेम से मुझे कोई बेज़िटेबल पत्रम पत्ता गोभी पत्ते की सब्जिया बहुत आते हैं आप जानते हैं चोड़ाई, पालग, पत्ता गोभी पत्ते में सारी बेज़िटेबल आ गई है पुस्पं फूल, फूल गोभी फूल गुलाब के फूल कमल के फूल कमल डंडी, कमल ककडी यह सब सब्जिया बनती है पत्तरम पुस्पं फलम फल, सुन्दर फल तमाम फल हैं या अन्विफल है अन्विफल है ड्राइफूट से हैं प्रूट से, यह सब फल हैं, पत्रम, पुस्पम, फलम, तोयम, तोयम यह निए जल, शराब नहीं बोला भगवाने, कि कोई बगत मुझे शराब अरपन करे, तो मैं सुईकार करता हूं, ग्रेन करता हूं, मैं भी पैग मार लेता हूं, कि मेरे बगत ने अरपन किया, ने हैं सात्विक बुद्धी के लोग होते हैं वो जल पान करते हैं जल पीते हैं नहीं कि शराब कोको कोला भी और पैपसी कोला भी उनके लिए बीमारी का घर है नहीं पीते हैं ही प्रूफ है इस बात का ये न्यूयर्क सिटी के अंदर यहां के गवर्नर कितनी कौशिश मायर मयूर कितना कौशिश करते हैं इसको बंद करने के लिए कि ये सुगरी चीजे मत पियो पैपसी कोला कोको कोला ये इसे डाइबेटिक्स परकड़ती है बीमारी आप है बढ़ती है नहीं तोयम जल फिर दूद है मक्षने मलाई है घी है दही है अम्रित है पांच अम्रित का हाई रवेद ने और शास्त्रों ने पंचाम्रित दूद है दही है घी है मिश्री गुड कन्य का रस है मीठा ये सब अम्रित जल है ये पांच अम्रित है पंचाम्रित कहके बोला भगवान को अरपन करते हैं जिसे हमारी बुद्धी में गुसे कि जो चीज भगवान परमिश्वर स्वीकार कर रहे हैं वो कितनी उत्तम होगी इसलिए उनको अम्रित का नाम दिया ये अम्रित है ये मरते हुए को भी जिला देते हैं ये नरक में जाते हुए को भी बचा लेते हैं ऐसी बुद्धी में पलेटा मार देते हैं शुद्ध कर और आप अपनी बच्छडे को जो दूद रिलीज करती है, वो दूद का भौत महत्व है, उस दूद का पान करना चाहिए, पीना चाहिए, वो गुनकारी दूद है, लेकिन जिन गायों की डेरी में से, डेरीों में से, दूसरी पडोसी गायों को ले जा ले जाके काटा जा रह है, और जो बच गई बैलेंस में, उनको अननेचरल प्रकरत रूप से, एक लंबा इंजक्शन दे करके, और एलेक्ट्रिक, थुनों में एलेक्ट्रिक मसीन की द्वारा, जो दूद को निकालते हैं, खीचते हैं, वो दूद में कहां प्रेम, और कहां वो तत्व, जो तत्व एक सुन्दर पाली हुई गाय के दूद में होता है, याद रखें, जो मा भी अपने बच्चे को दूद पिलाती है, इस्तनपान कराती है, तब वो जिस हिसाब से भी इस्तनपान करा रही है, उसी प्रकार से, उस दूद से, उस बच्चे की बुद्धी और मन डवलप होते ह और भावना, इसलिए जो सच्चे इरदे की माता हैं, वो बच्चों को दूद पिलाते हुए, इस्तनपान, बोटल का दूद नहीं, अपनी इस्तन का दूद, तो दूद पीता है बच्चा, और एक हाथ में गोदी में बच्चा है, दूद पी रहा है, और दूसरे हाथ से उ उसका हिर्द है, प्रेम भरा होगा, वो जीएगा जब तक, लिन आज कल तो अस्पताल में पैदा होता है, बच्चा हुआ है, बोटल शुरू कर देते हैं, वो भी मा के द्वारा नहीं, नर्सेज या दाई माई गर पर आ, जो भी कोई, हमने क्या बोलते हैं, नैनी रख ले हैं, गर की जो सर्वेंट, लेडी, वो उनको गोडगार के देती है, कि पीले, टाइम हो रहा है मुझे जानेगा, मेरा वक्त हो गया, पीले पीद, पी नहीं कौआम पड़, कैसे ही प्रेमेर्द है में, प्पन पेगा बच्चे के, अहार का बड़ा महत्व है, हमारे शरीर जो यह दिखाए दे रहे हैं, यह अहार के रूपे, यह अन्न में कोश है, शास्त पांच कोशों का वरणन करते हैं, उसमें पहला अन्न में कोश है, अन्न में कोश क्या है, यह हमारा शरीर, दूसरा प्रान में कोश है, जो हमारी ब्रीधिंग्स चलती है, प्रान वाईव अ आती है और अपान भाराती है यह दूसरा है प्राण यह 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 निया हम कहां पर पांच कोशों के परकोटे के बीतर बैठी हुई एक आत्मा है उसका वरनन करते हैं शाहत कि अन्द में कोश है पूरा चैपिट का पिर प्राण में कोश है इनका बहुत बड़ा-बड़ा प्रियोजन है वो प्राण ऐसे ही काम करवा लेता है क्रोध में जब प्राण वायू पान अपान चलता है सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं क्रोध में कुछ और रूप हो जाता है इनका बोजन करते हैं उस समय कुछ और रूप हो जाता है सोते हैं जब और रूप हो जा चेंज करता है आपके वातवन को चेंज करता है तो आपकी प्राण में कोश भी अन्न में कोश के बाद निर्मित हुआ बना है